जय हिंद भाइयों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel E S M Sachin Bansal. तो भाइयों, S B I का तीनों ही शिफ्ट का मेंस का एग्जाम खत्म हो चुका है और मैं जानता हूं आप सभी बहुत बेसब्री से एक्सपेक्टेड कट ऑफ की वीडियो का इंतजार कर रहे हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको अपने एक्स सर्विसमैन भाई और डिसेबल्ड एक्स सर्विसमैन का भाई का कितना कट ऑफ जा सकता है उसके बारे में बताऊंगा। साथ ही मैं मैं वीडियो में जो आपका रिजल्ट है कि कब तक रिजल्ट आ सकता है उसके बारे में बताऊंगा और किस शिफ्ट को नॉर्मलाइजेशन में फ़ायदा मिलेगा, कौन सी शिफ्ट सबसे ज़्यादा टफ थी उसके बारे में भी मैं डिटेल में बताऊंगा। तो दोस्तों, मैं कल से जब एग्ज़ाम हुआ है तब से ही मैं इसके एनालिसिस में लगा हुआ था और काफ़ी रिसर्च करने के बाद मैंने ये वीडियो बनाया है। और मैं जो ये कट ऑफ बताने जा रहा हूँ, मैं जानता हूँ इससे काफ़ी हो सकता है कैंडिडेट अभी एग्री ना करें, ठीक है, लेकिन मैंने जो ये बनाया है मैंने काफ़ी रिसर्च करने के बाद बनाया है और काफ़ी फैक्टर इसमें मैंने ध्यान में रखते हुए तब मैं ये बता रहा हूँ कि इतना कट ऑफ जाएगा जो मैं ये एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। उसकी कई सारी वजह है जो मैंने जिन्हें ध्यान रखते बनाया है। और अगर आप वीडियो को ना अंत तक देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि मैं क्यों बता रहा हूँ कि कट ऑफ इतना जाएगा। अब बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे होते हैं केवल फॉरवर्ड करके आगे डायरेक्ट केवल कट ऑफ कट ऑफ देख लेंगे और फिर तुरंत कट ऑफ कर तुरंत जो है आप कमेंट कर देंगे कि आप ऐसा कैसे बता रहे हैं, ये कैसे जाएगा, वो कैसे जाएगा। मतलब मैं मानता हूँ बहुत सकता है बहुत से एग्री ना करें, लेकिन ये मेरा प्रिडिक्शन है और मैंने बहुत सारी चीज़ें ध्यान में रखते हुए तब मैं ये बना रहा हूँ। हो सकता है आप में से काफ़ी एग्री ना करें, लेकिन अगर आप वीडियो को देखेंगे अगर ध्यान से ना, अगर आप, तब आपको समझ में आएगा कि मैं क्यों बता रहा हूँ ये। तो वीडियो को ध्यान से सुनिएगा और आराम लास्ट तक देखिएगा, तब आप फिर मुझे कमेंट कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं अगर बात करूं जो रिजल्ट की है कि कब तक रिजल्ट आएगा, ये बहुत से कैंडिडेट पूछ सकते हैं। तो अप्रोक्सीमेट मुझे लगता है कि दस अप्रैल तक रिजल्ट आ जाएगा। दस उसमें थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, दस अप्रैल तक मुझे उम्मीद है रिजल्ट आपका आ जाएगा। इसके बाद मैंने एक ये डेटा तैयार किया है, क्योंकि इसे आप पहले जान लेंगे उसी के बाद समझ में आएगा कि मैं कट ऑफ जो बताने जा रहा हूँ आगे इतना कट ऑफ मैं क्यों बता रहा हूँ। तो ये मैं बता रहा हूँ आपको कि लास्ट ईयर कितनी वैकेंसी थी और कितनी वैकेंसी इनकी बैकलॉग रह गई थी, ठीक है, और इस साल कितनी वैकेंसी है। तो लास्ट ईयर के हिसाब से कंपेयर करके मैंने इस बार कि इस बार भी उम्मीद है जो मैं कट ऑफ बताऊंगा कि मिनिमम कट ऑफ इतना रहेगा, क्योंकि मिनिमम को ही लेकर डाउट है मन में कि मिनिमम कितना रहेगा, पचास रहेगा, पैंतालीस रहेगा या उससे भी कम करेंगे, इस बार करेगा या नहीं करेगा SBI. तो पहले उससे पहले आप इस डेटा को समझिए। लास्ट ईयर वैकेंसी जो थी एक्स सर्विसमैन की हमारी पाँच सौ अट्ठावन थी, इसमें दो हज़ार इक्कीस का इंक्लूडिंग बैकलॉग भी है। इसमें से तिरानवे वैकेंसी बैकलॉग रह गई थी।
ठीक है, जो इसमें दो हज़ार तेईस में ऐड हुई है। और अपने डिसेबल्ड एक्स सर्विसमैन भाई की तीन सौ चौबीस वैकेंसी थी, जिसमें से एक सौ चौंसठ वैकेंसी बैकलॉग रह गई और ये दो हज़ार तेईस वाले में ऐड हुई। तो अब ये दो हज़ार तेईस की आप वैकेंसी अगर आप परसेंटेज वाइज देखोगे तो लगभग एक्स सर्विसमैन की पंद्रह परसेंट वैकेंसी बैकलॉग में थी और डिसेबल्ड की तो पचास परसेंट वैकेंसी आपकी खाली रह गई थी। तो अभी दो हज़ार तेईस में वैकेंसी अच्छी है, नो डाउट नौ सौ दस वैकेंसी है एक्स सर्विसमैन की, इंक्लूडिंग ये तिरानवे इंक्लूडिंग है जो, और डिसेबल्ड की पाँच सौ इक्कीस। तो ये जो वैकेंसी है इस बार इतनी वैकेंसी है। तो ये आपने देखा पिछली बार की वैकेंसी का डाटा और कितनी वैकेंसी हमारी, कितनी परसेंट वैकेंसी बैकलॉग रह गई। और लास्ट ईयर आप जानते हैं मिनिमम जो कट ऑफ रहा था एक्स सर्विसमैन और डिसेबल्ड का पचास कट ऑफ था मिनिमम, और उससे पिछले साल साठ था। तो आइए अब हम कट ऑफ की बात करते हैं। तो इस बार कट ऑफ में वैसे बताने के लिए ज़्यादा कुछ नहीं है, क्योंकि मैक्सिमम जगह पर मिनिमम जो हमारा कट ऑफ डिसाइड करेगी S I S B I वही रहने वाला है। तो मैंने काफ़ी एनालिसिस करने के बाद यही मतलब जो मैंने सर्वे भी किया था उसमें जो मैक्सिमम लोगों के आए हैं कि कितने मार्क्स स्कोर कर रहे हैं, उसमें जो पोल में लोगों ने अपना बताया है और कई लोगों से बात करने के बाद तो मैक्सिमम लोगों का जो स्कोर है पैंतालीस टू पचपन काफ़ी लोगों का आ रहा है। अब इसके हिसाब से मुझे पूरी उम्मीद है, क्योंकि SBI क्या है ना, अपना एक मेंटेन रखती है स्टैंडर्ड। तो इस बार दूसरी बात क्या है कि रिपीटर जितने भी थे, मैं जिनसे बात कर रहा हूँ, maximum repeater fifty plus score कर रहे हैं और फ्रेशर्स कैंडिडेट काफ़ी हैं जो पहली बार दे रहे हैं मेंस। तो उसके हिसाब से मिनिमम कट ऑफ जो मैंने मुझे लगता है इस बार फिफ्टी ही रहेगा, इससे नीचे नहीं जाएगा। हाँ, अब अपने ऐसे बहुत कैंडिडेट हैं जिनके पैंतालीस के आसपास मार्क्स हैं, तो मैं उन्हें बताऊंगा अभी कि उन लोगों को घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन में फ़ायदा मिलेगा। नॉर्मलाइजेशन अच्छा होएगा इस बार और उसमें फ़ायदा मिलने वाला है। तो कट ऑफ आप यहाँ देख सकते हैं। देखिए डिसेबल्ड की मैं बात करूँ तो डिसेबल्ड का तो हर जगह पर कहीं भी हो फिफ्टी ही रहने वाला है, उससे ज़्यादा नहीं जाएगा। और मैं एक्स सर्विसमैन की बात करूँ तो यहाँ आप जितने भी स्टेट ये देख रहे हैं, आसाम, गुजरात, कर्नाटक, यूपी, तेलंगाना, एमपी, राजस्थान, मेघालय, जितने भी हैं सब जगह फिफ्टी ही जाना है जो मिनिमम कट ऑफ है। हाँ, इसमें ये ज़रूर है कि मैं इससे एग्री करता हूँ कि कर्नाटक, गुजरात, आसाम, यूपी, इनमें राजस्थान, इनमें मैक्सिमम चांसेस है कि बैकलॉग रहेगा, बैकलॉग इनमें अच्छा रहेगा। लेकिन जैसे अब लास्ट टाइम कर्नाटक में पूरा ही बैकलॉग था, तो बैकलॉग इन इन सब स्टेट में इस बार अच्छा बैकलॉग रहने वाला है अगर फिफ्टी मिनिमम कट ऑफ रहा तो। ठीक है, इससे मैं बिल्कुल एग्री करता हूँ।
तो यहाँ इन सभी स्टेट में आप देख सकते हैं मिनिमम कट ऑफ मेरे हिसाब से फिफ्टी रहेगा। इसके बाद मैं बात करूँ ये जो और स्टेट है, Himachal Pradesh, J and K, Bihar, U K, Uttarakhand, Manipur, Nagaland, यहाँ भी फिफ्टी फिफ्टी रहेगा। उसके बाद तमिलनाडु, हरियाणा, मुझे लगता है शायद एक दो नंबर यहाँ पर ऊपर जा सकता है, तो फिफ्टी टू मैंने इनका प्रिडिक्ट किया है। महाराष्ट्र, वेस्ट बंगाल वैकेंसी काफ़ी कम है तो फिफ्टी फाइव मुझे लगता है। और आंध्र प्रदेश, केरला, उड़ीसा, यहाँ सिक्सटी मुझे लगता है कि सिक्सटी के आसपास रहने के चांसेस है, वैकेंसी काफ़ी कम है। और डिसेबल्ड एक्स सर्विसमैन का तो मैंने बताया जैसे कि पहले भी मैक्सिमम पूरे हर स्टेट में फिफ्टी ही रहेगा, लास्ट टाइम भी सब जगह फिफ्टी ही रहा था, तो उसमें कोई चेंज नहीं रहने वाला। हाँ, फिफ्टी में इस बात से मैं एग्री करता हूँ कि बैकलॉग काफ़ी ज़्यादा रहेगा। अब मैं बात करूँ नॉर्मलाइजेशन की, तो नॉर्मलाइजेशन में कल की भी शिफ्ट जो हुई है, तीनों शिफ्ट में बात करूँ तो सबसे ज़्यादा जो टफ थी वो ट्वेंटी फिफ्थ फेब की जो सेकंड शिफ्ट है वो ही टफ थी। अब देखो, हर किसी कैंडिडेट को अपनी शिफ्ट टफ लगती है, इस बात से आप एग्री करेंगे। हर किसी को लगता है कि हाँ भाई मेरी शिफ्ट टफ थी, लेकिन मैंने जनरल कैंडिडेट भी, ओ बी सी सबके अपना अटैम्प्ट और उसके बेस पे जो पेपर का रिव्यू है, सेकंड शिफ्ट रियली में टफ थी और सेकंड शिफ्ट वालों को पाँच से सात नंबर तक का नॉर्मलाइजेशन में मेरे हिसाब से फ़ायदा मिल सकता है। मतलब जिनके फोर्टी फाइव भी बैठ रहे हैं तो वे भी सेफ है। और उसके बाद बात करूंगा तो पच्चीस तारीख की जो फर्स्ट शिफ्ट है उन्हें थोड़ा फ़ायदा मिल सकता है, और कल की शिफ्ट कंपेरेटिवली दोनों और दोनों शिफ्ट के कंपेयर में आसान थी, तो उन्हें फ़ायदा मिलना मुश्किल है। ये मेरा जो एनालिसिस है ये है। तो पच्चीस तारीख की सेकंड, क्योंकि कल वाली शिफ्ट में, चार मार्च वाली शिफ्ट में लोगों के काफ़ी अच्छे अटैम्प्ट हैं, जो फ्रेशर्स हैं उन्होंने भी बहुत अच्छे अच्छे अटैम्प्ट किए, तो इस वजह से भी चांसेस हैं कि कट ऑफ जो है मिनिमम कट ऑफ फिफ्टी ही रहेगा। दोस्तों ये मेरा एनालिसिस था, हो सकता है आप लोग इससे अभी एग्री ना करें, तो रिजल्ट का वेट करें और रिजल्ट के बाद देखेंगे कि ये सही होता है या नहीं होता है। और मैं पहली बार दुआ भी करूँगा भगवान से कि मेरा जो बताया हुआ प्रिडिक्शन है वो गलत हो जाए और minimum cut off S B I इससे नीचे कर दे, क्योंकि अगर इतना करेगी तो मैं इस बात पे भी श्योर हूँ कि बैकलॉग रहने वाला है, अच्छा खासा अच्छा खासा बैकलॉग रहेगा। तो मैं दुआ करता हूँ कि भाई मेरा ये कट ऑफ बताया हुआ गलत हो जाए और S B I इससे कम कट ऑफ को मिनिमम कट ऑफ अपना इससे कम डिसाइड कर दे। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।